Welcome direction study point. दोस्तों मैं हूं saurabh_shukla और इस वीडियो में बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश बीएड के ENTRANCE EXAM के दोस्तों एग्जाम डेट के बारे में। दोस्तों अभी एकदम कंफर्म हो चुका है कि जो बीएड का एग्जाम है कब होगा। दोस्तों 29 जुलाई को दोस्तों बीएड का एग्जाम होना है। दोस्तों ये पूरी खबर निकल कर आ गई है। उत्तर प्रदेश की जो परीक्षा समन्वयक हैं UP B. Ed की अमिताभ वाजपेयी, दोस्तों इनके द्वारा जानकारी दी गई कि जो उत्तर प्रदेश की बीएड की परीक्षाएं हैं 29 जुलाई को ही संपन्न होंगी। दोस्तों इससे पहले मैं, मैंने आपको बताया था कि जो अगर बीएड की परीक्षाएँ होंगी तो पहले दूसरे रविवार को छोड़कर तीसरे और चौथे रविवार को हो सकती हैं, लेकिन 29 का जो जुलाई का जो है डेट फिक्स किया गया है। पूरी खबर क्या है इस वीडियो में आपको देखने वाले हैं। इसके अलावा हम बात करने वाले हैं कि सरकारी सीट के लिए आपको कैसे तैयारी करनी पड़ेगी, क्या-क्या पढ़ना पड़ेगा। देखिए अभी भी आपके पास टाइम है कि आप एक सरकारी सीट ले सकते हैं। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। देखिए साफ साफ यहाँ पर लिखा हुआ है, ये हमने हिंदुस्तान से खबर लिया है, उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। देखिए साफ साफ लिखा है कि बीएड प्रवेश परीक्षा 29 जुलाई को होगी। देखिए एकदम ये कंफर्म हो चुका है, काफ़ी दिन से अ-, असमंजस था। इससे पहले ये परीक्षाएं 22 अप्रैल को होने वाली थी। इसके बाद जो डेट है क-, अनिश्चित बता दी गई, यानी कि कोई कंफर्म नहीं किया गया, लेकिन अब जो ये है एकदम फिक्स डेट बता दिया गया। देखिए साफ साफ लिखा है, लखनऊ विश्वविद्यालय ने UP B. Ed प्रवेश परीक्षा 2020 का कार्यक्रम जारी कर दिया है। यह परीक्षा आगामी 29 जुलाई को कराई जाएगी। देखिए आपको पता है कि लखनऊ विश्वविद्यालय अपनी विभिन्न परीक्षाएं आयोजित करने का जो डेट है दे चुका है और उसी क्रम में जो बीएड की प्रवेश परीक्षा इस बार लखनऊ यूनिवर्सिटी करवा रहा है, इसलिए बीएड का भी जो है डेट 29 जुलाई फिक्स कर दिया गया है। तो देखिए 29 जुलाई तक का आपको समय मिल गया है, इतनी देर में आप जो है सरकारी सीट के लिए अच्छी तैयारी कर सकते हैं। देखिए कोरोना संक्रमण को देखते हुए विश्वविद्यालय प्रशासन ने प्रदेश के 60 जिलों में परीक्षा क-, कराए जाने का जो है फैसला किया। देखिए हमारे देश में, अ, उत्तर प्रदेश में लगभग 75 जिले हैं, 75 जिलों में से लगभग 60 जिलों में जो है परीक्षा कराई जाएगी ताकि किसी भी छात्र को परेशानी न हो पाए। अगर वहीं अगर हम दूसरे दैनिक जागरण की बात करें, देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि 29 जुलाई को होगी बीएड प्रवेश परीक्षा। इसके अलावा आज जो सीबीएसई की माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की परीक्षा है, सीबीएसई की परीक्षाओं के बारे में जो है ये भी आज क्लियर कर दिया जा-, जाएगा। हम पहले बीएड की बात करते हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है साफ साफ कि लखनऊ विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित की जाने, की जा रही बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 29 जुलाई को होगी। बीएड प्रवेश परीक्षा के राज्य समन्वयक प्रोफेसर अमिताभ वाजपेयी ने बताया कि यह परीक्षा पहले 8 अप्रैल को फिर 22 अप्रैल को होनी थी, मगर कोविड नाइन्टीन कारण यह परीक्षा स्थगित कर दी गई। उन्होंने बताया कि करीब 1,10,000 अभ्यर्थियों ने केंद्र परिवर्तन के लिए जो है चयन किया, यानी कि दोबारा जो केंद्र परिवर्तन का चयन का समय दिया गया था उसमें 1,10,000 लोगों ने अपना सेंटर चेंज किया है। कोविड नाइन्टीन से बचाव के लिए अधिक से अधिक केंद्र जो है बनाए जा रहे हैं ताकि किसी को परेशानी न हो। अब दोस्तों हम बात करेंगे सरकारी सीट आपको कैसे मिलेगी। देखिए आपको यहाँ पर याद रखना है कि लगभग साढ़े चार लाख, लगभग साढ़े चार लाख लोगों ने इस बार, अ, फॉर्म भरा है एग्जाम के लिए। इसमें से लगभग 2 लाख सीटें जो होती हैं वो प्राइवेट होती हैं और लगभग 10 से बारह हज़ार सीटें जो होती हैं वो सरकारी होती हैं।
अगर आप प्राइवेट सीट देखिए प्राइवेट सीट किसी को भी मिल जाएगी। अगर आप बहुत कम अंक लाते हैं तो भी आपको प्राइवेट सीट मिल जाएगी, लेकिन वहाँ पर आपका प्रत्येक वर्ष का पचास से साठ हज़ार रुपये का फ़ीस हो जाएगा। लेकिन अगर आप सरकारी सीट निकाल लेते हैं, अगर आप दस हज़ार रैंक के अंदर आ जाते हैं तो आपको दोस्तों सरकारी सीट मिलती है और आपका चार से पाँच हज़ार में जो है, चार से पाँच हज़ार रुपये में आपका पूरा साल जो है इस इतने में आपका हो सकता है। तो तैयारी कैसे करनी पड़ेगी आपके सरकारी सीट के लिए, आइए बात करते हैं। देखिए आपको सिलेबस पता है, आपके दो पेपर होने हैं। पहले पेपर में क्या पूछा जाएगा, पहले पेपर में देखिए सामान्य ज्ञान और सामान्य हिंदी पूछे जाएंगे। देखिए जैसा कि सिलेबस में कोई परिवर्तन नहीं किया गया है, अभी तक कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है, तो पुराने सिलेबस पर एग्जाम किया जाएगा। तो सामान्य ज्ञान के पचास प्रश्न होते हैं, सामान्य हिंदी के भी पचास प्रश्न होते हैं। देखिए सामान्य ज्ञान के पचास प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का होता है, यानी कि ये सौ नंबर का हो गया। उसी प्रकार से सामान्य हिंदी के भी प्रत्येक प्रश्न दो नंबर के होंगे, तो ये भी कितना अंक का हो गया, सौ नंबर का हो गया। यानी कि पहला पेपर आपका कुल मिलाकर दो सौ अंक का होने वाला है। देखिए आप स्कोर कौन से सब्जेक्ट में करेंगे, आप सबसे अधिक जो स्कोर करेंगे हिंदी में करेंगे। अगर आप हिंदी में अगर अच्छे से तैयारी करते हैं तो आप पचास में से पैंतालीस प्रश्न आसानी से सही कर सकते हैं। पचास में से पैंतालीस प्रश्न आप निश्चित तौर पर सही करेंगे अगर हिंदी आप अच्छे से पढ़ लेते हैं। लेकिन अगर आप सामान्य ज्ञान कितना भी पढ़ लें, आप पचास में से पैंतालीस प्रश्न सही नहीं कर पाएंगे। देखिए आपको अधिकतर ध्यान देना होगा सामान्य ज्ञान पे, क्योंकि अधिकतर छात्र है सामान्य ज्ञान के प्रश्न गलत करते हैं। तो देखिए अभी आपके पास लगभग एक महीने से अधिक का समय है, तो अगर आपके पास लूसेंट की बुक है तो आप लूसेंट पूरी पढ़ जाइए सामान्य ज्ञान के लिए। इसके अलावा बीएड की प्रैक्टिस सेट जो प्रीवियस ईयर की है, आप प्रैक्टिस सेट अधिक से अधिक सॉल्व कीजिए। तो आपको सामान्य ज्ञान में अगर आप अच्छा स्कोर करते हैं तो आप रैंक में आ जाएंगे। और सामान्य हिंदी में अगर आप जरा सा भी अधिक मेहनत कर लेते हैं तो आप फोर्टी प्लस जो स्कोर है आसानी से कर पाएंगे, जो आपका दोस्तों अच्छा स्कोर दिलाने में मदद करेगा। देखिए दूसरा पेपर क्या होता है, देखिए पहला पेपर भी हमारा तीन घंटे का होता है, दूसरा पेपर भी तीन घंटे का होता है। दोनों पेपर एक ही दिन में करवाए जाते हैं, ये आपको याद रखना होगा। अब जब एडमिट कार्ड आएगा तो ये क्लियर भी हो जाएगा। अब दूसरे पेपर का खंड का क्या होता है, जिसमें हम रीजनिंग देखते हैं, सामान्य बुद्धि एवं तर्क शक्ति परीक्षण। इसके पचास प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं, प्रत्येक प्रश्न दो नंबर का होता है और पूरा जो हो जाएगा सौ नंबर का ये हो जाएगा। और दूसरा होता है विषय योग्यता, जिसमें आर्ट, साइंस, कॉमर्स और एग्रीकल्चर के अलग अलग जो है विषय के जो छात्र होते हैं उनका प्रश्न पूछा जाता है। देखिए अगर आप आर्ट वर्ग हैं तो आपको सिर्फ आर्ट का सॉल्व करना है, साइंस के हैं तो साइंस का सॉल्व करना है। आप जिस सेक्शन के हैं आपको वहीं सॉल्व करना होगा। इसमें भी दो सौ प्रश्न होंगे, इसमें भी सौ प्रश्न होंगे, दो सौ मार्क्स के होंगे, आपको याद रखना है। अब देखिए अगर हम इसको क्लियर रूप से देखें, देखिए आपको दो चीज़ देखना है। सामान्य हिंदी में सबसे अधिक स्कोर लोग करते हैं और रीजनिंग में सबसे अधिक लोग स्कोर करते हैं। परेशानी कहाँ पर होती है? परेशानी होती है जीके में और परेशानी होती है सब्जेक्ट में, क्योंकि जीके से क्वेश्चन मुश्किल पूछे जाते हैं और सब्जेक्ट एबिलिटी, देखिए सब्जेक्ट वाला जो सेक्शन है, किसी भी आ, अगर हम स्ट्रीम की बात करें तो सब्जेक्ट एबिलिटी में ही सबसे कम छात्र जो है नंबर स्कोर करते हैं, क्योंकि उन्हें पता नहीं होता कि यहाँ से पूछा क्या जाएगा।
इसलिए आप देखिए अपना जो सिलेबस आपका रहा होगा, यदि आपने बीएससी किया है, यदि आपने बीकॉम किया है, यदि आपने बीएससी एग्रीकल्चर किया है, यानी आपने बीए किया है, तो आपको अपने सब्जेक्ट को ही फोकस करना पड़ेगा। और इस समय आपको सबसे अच्छा ये आपका उपाय होगा कि आप प्रैक्टिस सेट सेट सॉल्व करें, मिक्स प्रैक्टिस सेट सॉल्व करें, क्योंकि अगर आप अब डिटेल में पढ़ने लगेंगे तो आपका समय कम पड़ जाएगा। तो देखिए ये आपका सिलेबस होगा। करते हैं दोस्तों सेफ स्कोर क्या होगा कट ऑफ के लिए। अगर हम सेफ स्कोर की बात करें तो देखिए सेफ स्कोर क्या होगा अगर हम सरकारी सीट चाहते हैं तो देखिए अगर हम पुराना कट ऑफ अगर हम देखें तो अगर आप 270 से 280 के बीच में अगर स्कोर करते हैं, देखिए पूरा हमारा नंबर कितने का हो गया, पूरा हमारा पेपर हो गया 400 नंबर का, क्योंकि 200 प्रश्न होते हैं, 400 नंबर का पूरा पेपर आता है। तो अगर आप इसमें से 270 से 280 के बीच में स्कोर करते हैं तो आप एक सरकारी सीट निश्चित तौर पर प्राप्त कर पाएंगे। देखिए सरकारी सीट के लिए आपको कम से कम 270 से 280 के बीच में लाना होगा। इसके लिए आपको टारगेट क्या रखना होगा, चारों सेक्शन में आपको लगभग 35 प्रश्न सही करने होंगे। कितने? चारों सेक्शन में अगर आप 35 प्रश्न सही करते हैं, 35 प्रश्न जीके में, 35 प्रश्न आपका हिंदी में सही अगर हो जाए, 35 प्रश्न प्रश्न रीजनिंग में और 35 प्रश्न सब्जेक्ट एबिलिटी में, तो सब मिला कितना हो गया, 35 35 70 और 140। अगर आप 140 प्रश्न सही करते हैं तो आप दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आपका 280 नंबर सीधा सीधा हो गया। तो देखिए आपको लगातार तैयारी करते रहना होगा। आप रीजनिंग में अच्छा स्कोर कर सकते हैं, हिंदी में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इसके अलावा आपको जीके के लिए अधिक मेहनत करना होगा और आपको विषय योग्यता के लिए अधिक से अधिक मेहनत करना होगा। इसके लिए आप लगातार प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना शुरू कर दीजिए। इस प्रकार से आप जो है एक सरकारी सीट आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों यही आपकी परीक्षा की पूरी सिस्टम है और निश्चित तौर पर देखिए आपकी परीक्षाएं उनतीस जुलाई को करा ली जाएंगी। अगर उनतीस जुलाई को परीक्षा होती है तो पूरा अगस्त देखिए जो हो जाएगा काउंसलिंग में निकल जाएगा और एक सितंबर से हो सकता है आपका नया सत्र शुरू हो जाए। तो दोस्तों ये पूरी खबर थी आपके लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट था। वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। अगर आपके मन में किसी प्रकार की कोई शंका है, कोई डाउट है तो आप कमेंट करके जरूर पूछिएगा, उसका समाधान दोस्तों जरूर किया जाएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।